है गाई असलामों अलेकुम आप सबका अपने चैनल में वैलकम कर रही हूं और मैं आज इस वीडियो में एक डिटॉक्स वाटर की रेसेपी शेयर करने जा रही हूं कमेंडे में बहुत लोगों मुझसे पूछते हैं कि मैं जिसे रमजान में कौन से डिटॉक्स वाटर सकते हैं जो भी आपको सही लगे आप ले सकते हैं फ्रूट का भी बना के ले सकते हैं मैं आगे भी और सारी वीडियो लाओंगी तेकिन यह बहुत सिंपल सा डिटॉक्स वाटर आप इसको बना के लिजिए कि आपको डिहाइड्रेशन नहीं होगी आपको प्यास जो पानी क तो आप लोग का ऐसा गया और मेरा तो बहुत अच्छा गया क्यूंकि थोड़ा मौसम सही जानते हैं इस टाइम लोगडाउन है तो ज्यादा गाड़िया नहीं चल रही है और होटल होटल सब हमारे घर के असपास बहुत ज़्दा होटल है तो गर्मी बहुत जाधा हो जात यह वाली रेसिपी आप लोग देख लिए बस दो मिनिट किया है जादा नहीं है फटाफट देख लिए फिर मैं आप लोगों से मिलती हूं देखिए मैं सब्जा ले रही हूं बेजल सीड्स है यह तूद मलंगा भी बोलते हैं तूद मलंगा मालूम था तो यह मैं एक चमच यह ले रही हूं और इसमें पानी डाल देंगे बहुत जादा पानी शोक करता है चिया सीड्स से जादा यह बेजल सीड्स पानी सोक करता है चिया जो कम फूलता है जादा फूलता एक थोड़े 10 मिनट के छोड़ देंगे जल्दी फूल जाता दस-15 मिट में अब देखिए प्लांट मेरे पास तो बहुत सारे हैं मेरे पास तो यह मैं ले रही हूं इसको ऐसे पानी में छोड़ देंगे तो इसमें जो पीला वाला होता निकल जाता हो कड़वा भी लगता और नुकसान भी करता है जी देखें पीला पीला पानी हो गया तो ऐसे उल्टा कर रख देंग अब यह जो बेजिल सीट्स मैंने भीगो के रखी थी अब यह इसमें आधी डाल दी है पूरा नहीं डाल नहीं हूं जादा है तो यह आधा इसमें डाल दिया है और नीबू काट के रखा था था दो तीन स्लाइस और डाल दी है और यह पुदिने के पत्ते हैं इससे रिफ्रे आपके साथ में और भी आज आज आगे डीडॉक्स की डिस्टॉक्स वार्टर की रेसिपी शेयर करूंगी जैसे फूर्ट बेंस वारी जो होती है तो आप यह ले सकते हैं सबसे अच्की तो यह ही है अब आगी माने खीरे वाले यह चो पहले थी वही लेर सकते पिर इसमें मनें आधा लेमन डाल दिया आधा नीबू का जूस डाल दिया है बस यह तैयार है बस वही आप लोग को अगर शर्बत चाहिए तो इसमें एक चमत शहर डाल सकते हैं वह इतना डालें तो ज्यादा अच्छा है अब इसको ढखके एक घंटे के लिए रख देंगे जिसे इफ्तारी के गंटे पहले बना के रख दीजिए इफ्तारी के टाइम आप इसको ले सकते हैं तो देखिए आपने किती सिंपल सी है आप इसको बना के ले सकते हैं आप जैसे खजूर खाते हैं तो उसके बाद आप यह वाला पानी ले सकते हैं इससे आपको dehydration नहीं हो तो अगर लेकिन बहुत से लोगों हैं जो शर्वत की विया बिल्कुल भी नहीं चलता है तो इसमें शर्वत डाल लीजिए तो आपको शर्वत भी बन जाएगा डीटॉक्स वर्टर भी बन जाएगा तो आपके लिए सही रहेगा चलिए तो फिर मैं कल यहां थोड़ा सा मैं हम अपण शरी रेसिपी अप लुगक शेयर करऊंगी तो बडू मीडियो के साथ और प्र Wagini जाएगी